नमस्कार! बहुत सो लोग मुझे कहते हैं कि सर सुबह बहुत नीन दाती हैं, बहुत आलश याता है, बहुत लेजिनेस सरीर में हम फील करते हैं, सुबह ऐसे लगता है गंटों तक विश्टर पर पढ़े रहें, एसे लगता है कि दिन के बारा बज़े तक सोते रहें, जोग पर जाने का मन नहीं करता है, लगता है कि क्या जाना रोज रोज लोज जाके बोँर हो गए हो? बहुत से लोगों की ये सिकायद रहती है. वो कहते हैं कि सर्क हम जोब करते हैं कई पर भी बिजनिस करते हैं कई भी एक उस्सा एक उमंग एक पेशन अंदर फिलिंग नहीं आती है अपने काम के पड़िंग बहुत से लोगों की यह कंप्लैन होती है तो पूस्ते हैं सर्क क्या का है वो उस्सा वो उस्सा उमंग का सरा है ऐसा क्या करें कि रोगों सुबर ओटोमेटिक नीद खुल जाए और जोब पर जाने के लिए उस्सा है उमंग से जाए एक नई उस्सा मन में रखकर जोब पर जाएं ऐसा कैसे करें एक बात द्यां तक है सबसे बड़ी बात जिस व्यक्ति के पास में कोई लक्ष नहीं होता है उस व्यक्ति को बहुत दीन दाती है उस व्यक्ति को बहुत आलश आता है उस व्यक्ति को जोब पर जाने का मन नहीं करता है कि ध्यान रखना कि जिस व्यक्ति के मन में कुछ उच्सा है कुछ करने की तमन्ना है कि मैंने वो लक्ष अचीव किया है और मुझे वो लक्ष पाना है तो इस इंसान को नील अलश क्या होती है वह बूल जाएगा हरा गार आप आपय तो लों यह प्याइब कहते हैं हम क्या क्या लक्ष करें बहुत offended ईलिक को मॉस्ते हैं किसरे सा और भर हम क्या उसे और क्या अंग रखे व्रोद जाना ऑला या यह वह आया बड़ी प्रावेट कमणी में प्रविय सकते हो अपने जीना परती आप के चो देख्ष लोगे ना पर इंहलो बना है तभी बनाइगा Myie, आपकी और्वंगन के च्यांतर में कुछ विसीयाश करते हैं कर सकते है दस लोग आपका सेम काम कर रहे हैं लेकिन आपको अगर कुछ विश्यास करना है कुछ मन में उमंग रखनी कुछ उस्सा रखनी उन दस लोगों से आप वो काम अलग करके दिखाईए आपकी फेम होगी सब लोग आपकी परसंसा करेंगे आपको सम्मान मिलेगा अगर आप चाते हो यह करना तो अदर्वाइस किया अदर्वाइस आप जा रहे हो रोज आ रहे हो गड़ पे नवा सो रहे हो अलस आ रहा है नवा बस नीद आ रहे हैं जा रहे हो आपको कुछ करना है आपको बीड से हटकर आगे निकलना है आपको लगता है कि मैं प्राइवेट सेक्टर में हूँ तो मुझे प्राइवेट सेक्टर में हम पचास जने एक जिगे काम कर रहे हैं तो मुझे उन पचास में से आगे निकलना है तो आपको अलश और नीद नहीं में ज्यादा बड़ा टार्गेट ना ले चोटे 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 टार्गेट ले एक सब्ता में पूरे होने वाले एक मैना में पूरे होने वाले एक साल में पूरे होने वाले इसे चोटे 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 टार्गेट लोगे ना तो आपको अटोमेटिक आपके नीद और आपके आपके mind से निकल जाएगी आपके सरी से निकल जाएगी आप चाहे किसी भी stage पर हो आपको मातवगान सा रخनी होगी एफ बताया आपको आपको कोई गुमने जाना हो या आपको कोई साधी में जाना हो सूभे-सूभे जल्दी तो आपको पता है आपको तुरंद नीद खुल जाती है और आपको अलशी भी नहीं आता है क्यों क्यों क्योंकि आपको कुछ संतिंग डिफ्रेंट करना हो आपको उस जगह पर पहुचना हो आपको वह कारिय पूरा करना होता है इसलिए आपको नीद और अलशी तुरंद तो आप कुछ ऐसा अगर आपके हलक्ष होगा ना कुछ अचिवगर तो द्वाइ आपके नियुक्र क्या होती है आपकी आलश क्या होती है आप सब बूल जाओ लेकिन अगर आपको जीवनियुकर रुखश नही है कोई एम नहीं है तो आपको नीन भी बहुत आएगी आपको आलश भी बहुत आएगा और आपको कुछ काम करने की भी इच्छा नहीं होगी इसलिए सबसे पहले आपने जीवन में एम बनाईएगी आपको क्या करना है